नमस्कार दोस्तों, सहारा रिफंड पोर्टल को लेकर आपके मन में काफ़ी सारे सवाल हैं जिनका जवाब आपको मिल नहीं पा रहा है। तो मैं इस वीडियो में आपके उन सभी सवालों का जवाब दूंगा और मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में जितने भी सहारा रिफंड पोर्टल को लेकर सवाल है, डाउट है, वो सभी क्लियर हो जाएंगे। साथ ही साथ आपने कमेंट में बहुत सारे सवाल मुझे पूछे हैं, तो मैं आज उन सभी सवालों का जवाब भी एक एक करके आपको दूंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इस कमेंट में यामिनी जी ने मुझसे पूछा है कि मुझे मोबाइल पर डिफिशिएंसी का मैसेज आया तो है बट पोर्टल पर अभी भी अंडर प्रोसेसिंग शो कर रहा है, तो मुझे क्या पता चलेगा कि क्या डिफिशिएंसी है मेरे फॉर्म में, प्लीज़ हेल्प मी सर। तो मैं यामिनी जी आपको बताना चाहूँगा कि आपको अगर डिफिशिएंसी का मैसेज आ गया है, इसका मतलब आपके स्टेटस अभी पोर्टल पे अपडेट नहीं हुआ है। आपको दो तीन दिन में आपका स्टेटस अपडेट हो जाएगा और वहाँ आपको Deficiency communicated का मैसेज शो होने लगेगा, जैसा कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है। उसके बाद आपको तीस दिन तक वेट करना है, क्योंकि तीस दिन तक आप री अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तीस दिन के बाद आपके स्टेटस के बगल में आपको re apply link मिलेगा। इसका नोटिफिकेशन भी आ गया है कि दिसंबर से पहले तक आपका री अप्लाई का लिंक आ जाएगा। अगले कमेंट में इस यूजर ने कहा है कि scanned image of account opening form, membership form are not readily available with the society. इसका मतलब ये होता है कि सहारा कंपनी का जो भी डाटा है अभी CRCS पोर्टल को ट्रांसफ़र किया जा रहा है, अभी पूरा डॉक्यूमेंट वो लोग ट्रांसफ़र नहीं किया गया है। ये थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, लेकिन जब आप फिर से री अप्लाई करोगे तो आपको इस तरह का प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा और इस तरह का मैसेज आपको नहीं आएगा re apply link में। जो भी गलती आपने पहले आवेदन में की है, ध्यान रहे जब आप री अप्लाई करें तो उन गलतियों को बिल्कुल ना दोहराएं। इसलिए आपको वीडियो बिल्कुल अंत तक देखना है ताकि आपका आवेदन फिर से रिजेक्ट ना हो। अब अगले कमेंट में चलते हैं। सीतांशु जी ने अपने फॉर्म रिजेक्ट होने का रीज़न बताया है। उन्होंने कहा है कि दावेदार जमाकर्ता विवरण सहारा सोसाइटी डाटाबेस में नहीं है या सोसाइटी के सदस्य नहीं है। उसको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। आपको अपने सहारा एजेंट से बात करना है और जो भी आपका सहारा का बॉन्ड है उसको बोलिए कि उसको ऑनलाइन पोर्टल पे अपडेट करवाए ताकि इस तरह का प्रॉब्लम ना आए। जब तक आपका सहारा का बॉन्ड ऑनलाइन अपडेट नहीं होगा तो CRCS पोर्टल तब तक उसको वेरीफाई नहीं करेगा। दूसरा पॉइंट कह रहा है कि जमाकर्ता द्वारा समिति में एक से अधिक सदस्यता ली गई है, अतः केवल प्रथम सदस्यता से संबंधित दावों ही संसाधित किए जाएंगे। इसमें बोलना चाह रहा है कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने एक एफडी करवाया था, उसका मैच्योरिटी दो साल बाद हो गया था, ठीक है। फिर आपको सहारा कंपनी ने कहा कि फिर से इसको रिन्यू करवा के एक नया एफडी बनवा दीजिए। फिर से आपको एक बॉन्ड मिला होगा, यानी आपके पास टोटल दो बॉन्ड हो गए। तो आपको क्या करना है, आपको प्रथम बॉन्ड से ही अप्लाई करना है, दूसरे बॉन्ड को लेकर अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि CRCS पोर्टल के पास आपके पहले बॉन्ड का ही इन्फॉर्मेशन गया होगा, दूसरे बॉन्ड का इन्फॉर्मेशन नहीं गया होगा। दूसरे कमेंट की तरफ चलते हैं। इसमें आशीष कुमार जी ने कहा है कि मैंने गलती से अप्लाई के टाइम टोटल इन्वेस्टमेंट का दस हज़ार छः सौ की जगह पाँच हज़ार रुपये डाल दिया था, उसमें से पाँच हज़ार अकाउंट में आ भी गया, अब बचा हुआ पाँच हज़ार छः सौ रुपया फिर से अप्लाई कर सकते हैं क्या? मैं उनको बताना चाहूँगा कि आपको जब भी आवेदन करना है तो आपको अपना इन्वेस्टमेंट का अमाउंट एकदम सही सही लिखना है। अगर आपने गलत भर दिया है तो आपका फिर दोबारा से एप्लीकेशन सबमिट नहीं कर सकते हैं। अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट होता तो आप फिर से नए आवेदन में दस हज़ार छः सौ डाल सकते थे, बट आपका आवेदन को एक्सेप्ट कर लिया गया है और पैसा भी आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया गया है। तो मेरे ख्याल से आपका बाकी बचा हुआ पैसा शायद नहीं आ सकता है। अब अगले कमेंट की तरफ चलते हैं। इसमें अमन कुमार जी ने कहा है कि सर मेरा date of birth, Aadhaar card और सहारा का जो बॉन्ड है वो मैच नहीं कर रहा है, क्या करें? तो अमन जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका जो भी सहारा में डेट ऑफ बर्थ है उसी के हिसाब से आपको अपना आधार अपडेट करवाना पड़ेगा, आधार का डेट ऑफ बर्थ। तो आप कोई भी साइबर कैफ़े में जहाँ आधार अपडेट होता है वहाँ डेट ऑफ बर्थ अपने आधार में अपडेट करवा लीजिए ताकि आपका फॉर्म कभी रिजेक्ट ना हो। अब अगले कमेंट की तरफ चलते हैं। इसमें हैदर करीम जी ने कहा है कि अभी मैच्योरिटी नहीं हुआ है और मैं आवेदन कर दिया है, अब Deficiency communicated दिख रहा है, दिख रहा है, अब क्या करना होगा? तो हैदर जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका सहारा का बॉन्ड अभी मैच्योरिटी नहीं हुआ है, तो आप जब तक आपका सहारा का बॉन्ड मैच्योरिटी नहीं होता तब तक आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। अब अगले कमेंट की तरफ चलते हैं। इसमें आयुष राज जी ने कहा है कि membership form not updated by the society, what does it mean. इसका मतलब क्या है मैं आपको बता देता हूँ कि अभी क्या हो रहा है, जो सहारा सोसाइटी है वो अभी अपना पूरा डाटा CRCS पोर्टल को ट्रांसफ़र कर रही है। जितने भी सहारा में जितने भी बॉन्ड है, जितने भी सोसाइटी का बॉन्ड है, वो अपना पूरा डिटेल CRCS पोर्टल को ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर रही है। इसलिए अभी उस प्रोसेस को कंप्लीट नहीं हुआ है, इसलिए कुछ लोगों का मेंबरशिप फॉर्म अभी तक अपडेटेड नहीं हुआ है। तो आयुष राज जी आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, जैसा ही आपका मेंबरशिप फॉर्म अपडेटेड होगा आपका रिजेक्शन हट जाएगा। नेक्स्ट यूजर ने कमेंट किया है कि society has not updated scanned image of account opening form, membership form, please connect society. Same वही प्रोसेस है, अभी आपका डाटा ट्रांसफ़र किया जा रहा है CRCS पोर्टल को सहारा की तरफ से, ठीक है, इसलिए आपका अकाउंट ओपनिंग फॉर्म अभी तक ट्रांसफ़र नहीं किया है उन्होंने। तो आपको क्या करना है, अपने सहारा एजेंट से एक बार बात करना चाहिए कि सर ऐसा ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, प्लीज़ आप मेरा ऑनलाइन डाटा CRCS पोर्टल को ट्रांसफ़र करवाएँ। अगले कमेंट में नितिन कुमार जी ने कहा है कि मेरे आवेदन में डिफिशियंसी में लिखा है फ़ोटो सिग्नेचर गायब, लेकिन फॉर्म पर तो सिग्नेचर किया हुआ है। तो नितिन जी मैं आपको बता दूँ कि आपका हो सकता है सिग्नेचर मिसमैच कर रहा हो या फिर फ़ोटो क्लीन ना हो, तो आपको जब फिर से एक बार आवेदन कर देना चाहिए। मेरे ख्याल से इस बार आप आवेदन करें तो सिग्नेचर एकदम क्लियर होना चाहिए, क्लीन दिखना चाहिए और फ़ोटो का जो बैकग्राउंड हो वो लाइट होना चाहिए। और भी ऐसे बहुत सारे ऐसे कमेंट हैं जो जिन्होंने मुझे कमेंट किया है, बट मैं उन सब का कमेंट तो नहीं ले पाया हूँ, बट मैं नेक्स्ट पार्ट इसका पार्ट टू बनाऊँगा और उन सभी का डिटेल में डालूँगा कि उन लोगों के क्या प्रॉब्लम है और उसका क्या सोल्यूशन है। आवेदन से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें, मैं हर किसी को रिप्लाई करूँगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक एक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपके एक लाइक एंड सब्सक्राइब से हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।